वीडियो में डिटेल में बात करेंगे इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच में होने वाले वर्ल्ड कप के एक और बड़े मुकाबले की। जब भी इंडिया और पाकिस्तान का मैच होता है तो कांटे की टक्कर देखने को मिलती है। पाकिस्तान ऑलरेडी यूएसए से हार चुकी है, तो पाकिस्तान के लिए ये वाला मस्ट विन मैच होगा। इंडिया वैसे तो हमेशा वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को हराती ही है, तो इस मैच में भी वैसा ही आपको देखने को मिलेगा। और ये जहाँ पे मैच हो रहा है न्यूयॉर्क का वही वेन्यू है जहाँ पे रन बनाने में काफ़ी मुश्किल आती है। आपने श्रीलंका और साउथ अफ्रीका का मैच भी यहाँ पे देखा, जहाँ की बहुत ही कम स्कोर पे श्रीलंका की टीम ऑल आउट हो गई थी, मात्र 77 रन पे, और साउथ अफ्रीका ने भी चेस करने के लिए 4 विकेट गंवा दिए थे। इस पिच पे बैटिंग करना मुश्किल है, लेकिन इंडिया के लिए प्लस पॉइंट ये है, इस वेन्यू पे इंडिया ऑलरेडी एक मैच खेल चुकी है और जीत चुकी है, प्लस एक अभ्यास मैच भी इंडिया ने यहाँ पे खेला था, वो भी इंडिया ने जीता था। इंडिया और आयरलैंड का मैच यहाँ पे हुआ था, वहाँ इंडिया ने जीता, और अभ्यास मैच बांग्लादेश के साथ खेला था। तो इंडिया को इस वेन्यू पे खेलने का अच्छा एक्सपीरियंस है, बट पाकिस्तान को नहीं है। पाकिस्तान पहला मैच खेलेगी इस वेन्यू पे, और ऑलरेडी पाकिस्तान के लिए मुश्किल वाली बात हो गई है यूएसए से हारने के बाद। तो इस मैच में 100% टीम इंडिया ही विन करने वाली है। अब मैं आगे चलता हूँ, आपको सब कुछ बताऊंगा, बस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा। एक एक बातों को ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा और सीखिएगा, क्योंकि मैं हमेशा एक ही बात पे फोकस करता हूँ कि सीखते रहिए, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। वेन्यू एंड पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं तो इंटरनेशनल मैच यहाँ पे इसी वर्ल्ड कप में हुए, उसके पहले नहीं हुए हैं। यहाँ की जो पिच होती है वो स्लो होती है, और यहाँ पे, अ, जो बाउंस होता है इस सरफेस पे वो अनइवन होता है, कभी बॉल ऊपर जाती है कभी नीचे रहती है, तो बैट्समैन को खेलने में काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है, जैसा कि हमने लास्ट के कुछ मैचेज हैं उसमें हमने देखा था। उसमें क्या हुआ था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जो लास्ट के दो मैच हुए हैं इस वेन्यू पे लो स्कोरिंग हुए हैं। आयरलैंड 96 पे ऑल आउट हो गई, इंडिया ने इसको चेस कर लिया। पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिलते हैं तो 9 विकेट पेसर को, 2 विकेट स्पिनर को मिले थे। ये वाले मैच में श्रीलंका की टीम 77 पे ऑल आउट हो गई, साउथ अफ्रीका का भी 4 विकेट गिर गए। यहाँ भी आप देख सकते हो इंडिया का भी 2 विकेट गिरा था। दोनों इनिंग के फास्ट बॉलर इंपॉर्टेंट है, प्लस आपको इंपॉर्टेंट बैट्समैन लेने हैं, बहुत ज़्यादा बैट्समैन लेके नहीं चलने हैं। यहाँ भी आपने देखा कि पेसर्स ने 9 विकेट लिए और 4 विकेट स्पिनर ने लिए थे। एक और मैच इस वेन्यू पे हुआ था जिससे मैं वीडियो बना रहा हूँ उसके कुछ समय पहले, जिसमें कि आप देख सकते हो वो जो मैच हुआ था कनाडा और आयरलैंड के बीच में। कनाडा ने 137 रन बनाए थे 7 विकेट के नुकसान पे, और आयरलैंड की टीम 125 रन ही बना पाई थी। तो अभी क्या है कि जो स्टार्टिंग के ये जो दो मैच थे, ये वाला और ये वाला, इसमें जो पिच थी वो अलग थी थोड़ी, वहाँ पे बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल था। बट इस वाले मैच में कनाडा और आयरलैंड वाला मैच जो हुआ था उसमें हमने देखा कि बैटिंग अच्छी हो रही थी। तो अब पिच वैसी नहीं रही है जैसी पहले थी। और आप सभी को पता है यहाँ की जो पिच है वो आर्टिफिशियल पिच है, जिसको एडिलेड से मंगाया गया है। आर्टिफिशियल पिच को वहाँ पे ला करके चिपकाया गया है।
तो पिच में कोई खास अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड यहाँ की जो पिच होती है वो अभी तक देखा गया है कि बॉलर्स को ही हेल्प कर रही है। भले ही यहाँ पे रन बना थोड़ा ज़्यादा, लेकिन फिर भी काफ़ी स्ट्रगल किया बैट्समैन ने रन बनाने के लिए। तो आपको इंपॉर्टेंट बॉलर्स ले करके इसमें चल रहे हैं दोनों इनिंग के। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इसको सेव करके रखना nine one four zero two double three four seven four. Telegram channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे और भी इंफॉर्मेशन आपको दी जाती है। ये हमारी user I D at the rate saga flashback, dream eleven Ankur to unique. आगे चलते हैं, इंटरनेशनल मैच मैंने आपको दिखा दिया। वैसे तो तीन हुए हैं अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ इस वेन्यू पे। मैंने यहाँ पे दो का स्टैट्स लिखा हुआ है। दो मैच जो हुए हैं उसमें एक बैटिंग फर्स्ट एक बैटिंग सेकंड, जो मैंने आपको दिखा दिया दोनों मैच अभी। 86 का ही मात्र एवरेज है, लेकिन अब बढ़ गया है क्योंकि 137 बनाया था कनाडा ने। बाकी यहाँ पे आगे चलते हैं, अब यहाँ पे देख लेते हैं इस वेन्यू पे किस प्लेयर का अच्छा रिकॉर्ड है। चूँकि केवल यहाँ पे इंडिया ने ही एक मैच खेला है, प्रैक्टिस मैच का यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। एक मैच खेला है इंडिया ने आयरलैंड के साथ, तो उस मैच में क्या हुआ था, रोहित शर्मा ने 52 बनाया था, विराट कोहली एक रन बना के आउट हो गए थे, पंत ने अच्छी बैटिंग की थी, यहाँ पे भी अच्छी बैटिंग की और प्रैक्टिस मैच में भी हाफ सेंचुरी लगाई थी। तो ऋषभ पंत इंपॉर्टेंट है। सूर्य कुमार यादव जल्दी आउट हो गए थे। शिवम दुबे ने कुछ किया नहीं था। हार्दिक पांड्या ने तीन विकेट लिया था, एक विकेट अक्षर पटेल को मिला था, अर्शदीप सिंह को दो विकेट, दो विकेट बुमराह को और एक विकेट सिराज को मिला था। अक्षर पटेल को छोड़ करके बाकी सभी विकेट्स पेसर्स को ही मिले थे और टीम इंडिया ने केवल पेसर्स ही खिलाया था, दो स्पिनर्स थे अक्षर पटेल और रविंद्र जडेजा। रविंद्र जडेजा ने एक ही ओवर आई थिंक बॉलिंग की थी तो उनको विकेट मिला नहीं। आगे चलते हैं, अब यहाँ पे देख लेते हैं हेड टू हेड में कौन से प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा पाकिस्तान के अगेंस्ट काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं, दस मैच में 114 रन है, सोलह का एवरेज है। विराट कोहली के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है कि वो पाकिस्तान के अगेंस्ट कितनी अच्छी बैटिंग करते हैं। दस मैच में चार सौ अट्ठासी रन, एवरेज देखो इनका 97 का एवरेज, बहुत बड़ी बात है, हर मैच में चलते हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट। ऋषभ पंत दो मैच खेला है इन्होंने पाकिस्तान के अगेंस्ट, तिरपन बनाया है। हार्दिक पांड्या भी अच्छा खेलते हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट, पाँच मैच में चौरासी रन बनाया है इन्होंने। इसके अलावा अर्शदीप सिंह ने तीन मैच में छः विकेट लिया है और बुमराह ने तीन में दो लिया है। पाकिस्तान के कौन से प्लेयर चलते हैं इंडिया के अगेंस्ट? बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, ये दोनों सबसे अच्छा खेलते हैं। बाबर आजम ने चार मैच में बानवे, रिजवान और भी ज़्यादा अच्छा खेलते हैं, चार मैच में एक सौ संतानवे बनाया पैंसठ के एवरेज से। फ़खर जमान का कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। अफ शाहीन शाह अफरीदी ने दो मैच में तीन विकेट, नसीम शाह ने तीन में चार, मोहम्मद आमिर ने दो मैच में चार विकेट लिया है। अब मैचअप देख लेते हैं, प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं कि कौन से बॉलर किस बैट्समैन को आउट करते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान के बॉलर इंडिया के बैट्समैन देख लेते हैं। तो मोहम्मद आमिर ने रोहित शर्मा को सात बॉल में दो बार आउट किया है। हरीस रऊफ ने तेरह बॉल में दो बार आउट किया है।
बारह रन बनाए हैं रोहित शर्मा ने, तो रऊफ़ और आमिर रोहित शर्मा को आउट कर सकते हैं। वैसे भी लेफ्ट आर्म पेसर जो होते हैं वो आउट करते हैं रोहित शर्मा को, स्ट्रगल करते हैं उनके अगेंस्ट, तो पावर प्ले में मोहम्मद आमिर आउट कर सकते हैं। इसके अलावा सदाब खान ने पंद्रह बॉल में दो बार पंत को आउट किया है, बाकी कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। अब पाकिस्तान के बैट्समैन को इंडिया के कौन से बॉलर आउट करते हैं वो देख लेते हैं। हार्दिक पंड्या ने 21 बॉल्स में दो बार आउट किया है रिजवान को और 26 रन मात्र बना पाए हैं। इसके अलावा यहाँ पे सभी एक एक विकेट वाला रिकॉर्ड है जो कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब दोनों टीम का हेड टू हेड मैच देख लेते हैं। लास्ट के चार मुकाबले जो हुए हैं इंडिया पाकिस्तान के बीच में टी ट्वेंटी में, वो हम देख लेते हैं। लास्ट मैच में पाकिस्तान ने 159 बनाया था, इंडिया ने इसको आसानी से चेस कर लिया था। यहाँ पे देख सकते हो शान मसूद ने बावन बनाया था, इफ्तिकार ने इक्यावन, हरीस रऊफ और मोहम्मद नवाज ने दो दो विकेट लिए थे। विराट कोहली ने 82, हार्दिक पंड्या ने 40। इसके अलावा हार्दिक पंड्या ने तीन विकेट लिए थे और अर्शदीप ने भी तीन विकेट लिए थे। तो ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। इसके पहले जो मैच हुआ था उसमें एक सौ इक्यासी बनाया था इंडिया ने, पाकिस्तान ने इसको चेस कर लिया। विराट कोहली ने साठ रन बनाया, यहाँ भी विराट का नाम आया, हर जगह विराट आपको दिखेंगे। रोहित शर्मा, बाकी अर्शदीप और पंड्या ने एक एक विकेट लिए थे। मोहम्मद रिजवान का भी आपको हर जगह नाम दिखेगा, 71, मोहम्मद नवाज ने चालीस, सदाब खान दो विकेट और नसीम शाह एक विकेट। यहाँ पे देख लेते हैं एक सौ सैंतालीस रन पे ही ऑल आउट कर दिया था इंडिया ने पाकिस्तान को और आसानी से चेस कर लिया। मोहम्मद रिजवान का फिर से नाम आया, इफ्तिकार का नाम आया, नसीम शाह और नवाज ने अच्छी खासे विकेट्स लिए, दो विकेट नसीम ने और तीन विकेट मोहम्मद नवाज ने। रोहित शर्मा बारह पे ही आउट हो गए थे। विराट कोहली का फिर से नाम आया पैंतीस रन, हार्दिक पंड्या ने तीन विकेट और अर्शदीप सिंह ने, ने एक विकेट लिए थे। यहाँ पे इंडिया ने एक सौ इक्यावन बनाया था, पाकिस्तान ने दस विकेट से हराया था, ये तो आपको मैच याद ही होगा। 57 विराट कोहली ने, ऋषभ पंत ने 39 बनाया था। रिजवान और बाबर आजम नॉट आउट रहे थे 79 68। शाहीन शाह अफरीदी ने तीन विकेट लिया और हसन अली ने दो विकेट लिया था। आगे चलते हैं, दोनों टीम के बीच में टोटल बारह मैचेज हुए हैं हेड टू हेड टी ट्वेंटी में। आठ मैच जीता है इंडिया ने, तीन मैच जीता है पाकिस्तान ने, एक टाई हुआ है। लास्ट के पांच मैच इंडिया लगातार जीत के आ रही है, पाकिस्तान लगातार तीन मैच हार के आ रही है, उसके पहले दो मैच इन्होंने विन किया था। अब दोनों टीम की प्रोबेबल इलेवन देख लेते हैं। रोहित शर्मा ओपनिंग करेंगे विराट के साथ, फिर ऋषभ पंत हैं, सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे, हार्दिक पंड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज। हो सकता है इसमें कुछ चेंज हो सकता है, जैसे कि यशस्वी जायसवाल अगर खेलते हैं तो ओपनिंग करेंगे, शिवम दुबे की जगह पे आ सकते हैं, या तो दुबे अगर खेलते हैं तो फिर सेम प्लेइंग इलेवन के साथ टीम इंडिया जा सकती है। पेसर्स को मदद है तो पेसर्स को ही खिलाएगी इंडिया। पाकिस्तान की तरफ से बाबर आजम मोहम्मद रिजवान के साथ ओपनिंग करेंगे, फिर उस्मान खान है, फ़खर जमान, सदाब खान, आजम खान, इफ्तिकार अहमद, शाहीन शाह अफरीदी, हरीस रऊफ, नसीम शाह और मोहम्मद आमिर।
अब यहाँ पे सभी प्लेयर का अलग अलग हम एनालिसिस कर लेते हैं। रोहित शर्मा की बात की जाए तो पूरे अपने करियर में 152 मैचेज खेले हैं, 4026 रन है और 31 का एवरेज है। अनडाउटेडली आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और इस वेन्यू पे इन्होंने अच्छा खेला भी है, प्रैक्टिस मैच में भी, और लास्ट मैच जो आयरलैंड के साथ के अगेंस्ट खेला था उसमें भी अच्छा खेला था इसी वेन्यू पे, 52 और 23। इसके पहले 68 अच्छी फॉर्म में है। हेड टू हेड में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, 10 मैच में 114। इस वेन्यू पे एक मैच खेला आयरलैंड के अगेंस्ट, उसमें भी हाफ सेंचुरी लगाई है। विराट कोहली की करियर समरी समरी है, 118 मैच में चार हज़ार अड़तीस रन है, इक्यावन का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म कोई खास नहीं है, लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए थे। इसकी वजह क्या है, प्रैक्टिस मैच इन्होंने नहीं खेला था, पहली बार इस वेन्यू पे खेला और आउट हो गए। यही मिस्टेक करते हैं प्लेयर्स, जब बड़े प्लेयर हो जाते हैं तो प्रैक्टिस मैच में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, डोमेस्टिक नहीं खेलते हैं, उसका नतीजा होता है कि फ्लॉप हो जाते हैं। सेम वही विराट कोहली के साथ हुआ। हेड टू हेड में 10 मैच में 488 रन है, संतानवे का एवरेज है। इस वेन्यू पे एक ही मैच खेला जिसमें फ्लॉप हुए थे। ऋषभ पंत की बात की जाए तो ऋषभ पंत की करियर समरी समरी है, सड़सठ मैच में 1023 रन है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छी है, आईपीएल भी अच्छा खेल के आ रहे हैं। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, इस वेन्यू पे भी अच्छा खेलते हैं। सूर्य कुमार यादव 61 मैच में 2143 रन, 45 का एवरेज है करियर में। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, यहाँ पे बड़ी इनिंग खेली है, बाकी यहाँ पे ठीक ठाक रहे हैं। हेड टू हेड में कोई बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, चार मैच में संतावन है। इस वेन्यू पे ये भी फ्लॉप रहे थे। शिवम दुबे की करियर समरी 22 मैच में दो सौ छिहत्तर रन है, आठ विकेट भी। अब बॉलिंग कम कराते हैं, बट प्रैक्टिस मैच में इन्होंने इसी वेन्यू पे बॉलिंग करा करके दो विकेट लिया था, तो अगर ज़रूरत पड़ी तो इनको बॉलिंग कराया जा सकता है। रिसेंट फॉर्म इनकी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल खेला नहीं है इन्होंने और बैटिंग काफ़ी नीचे आती है। हेड टू हेड में कोई रिकॉर्ड नहीं है। हार्दिक पंड्या तिरानवे मैच तेरह सौ अड़तालीस रन छिहत्तर विकेट, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। लास्ट मैच में भी तीन विकेट इसी वेन्यू पे लिया, उसके पहले भी इनकी अच्छी फॉर्म थी। इसके अलावा हेड टू हेड में इनका ठीक रिकॉर्ड है, अच्छा रिकॉर्ड है, पाकिस्तान के अगेंस्ट अच्छा खेलते हैं, वेन्यू पे इन्होंने तीन विकेट लिया था। रविंद्र जडेजा लास्ट मैच में एक ही ओवर किया था इन्होंने, एंड रिसेंट फॉर्म इनकी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी भी नहीं है। करियर समरी देख लेना, सड़सठ मैच में चार सौ अस्सी रन तिरपन विकेट है। बाकी इस वेन्यू में फ्लॉप रहे, हेड टू हेड में ठीक ठाक रिकॉर्ड है। अक्षर पटेल, इनको भी ज़्यादा बॉलिंग नहीं दी गई थी, बट एक विकेट मिला था इनको। तिरपन मैच में तीन सौ इकसठ रन बासठ विकेट है, रिसेंट फॉर्म इनकी ठीक है। अगर इंडिया का टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगा तो नीचे से ही अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। हेड टू हेड में कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, वेन्यू पे भी एक एक विकेट लिया था इन्होंने। अर्शदीप सिंह काफ़ी अच्छी बॉलिंग इस वेन्यू पे करके आ रहे हैं, दो विकेट लिया था, उसके पहले भी लगातार विकेट्स मिला है इनको। पैंतालीस मैच में चौंसठ विकेट है एंड हेड टू हेड में तीन मैच में छः विकेट है और वेन्यू पे भी एक में दो है। बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, इंपॉर्टेंट है। जसप्रीत बुमराह के बारे में कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है, तिरसठ मैच में छिहत्तर विकेट है, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है, हेड टू हेड में ठीक रिकॉर्ड है, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है। मोहम्मद सिराज अच्छे बॉलर है, बट रन काफ़ी देते हैं, ग्यारह मैच में तेरह विकेट है। रिसेंट फॉर्म अच्छी है, हेड टू हेड खेला नहीं है। वेन्यू पे एक मैच खेला था लास्ट वाला, एक विकेट लिया था। कुलदीप को लास्ट मैच में मौका नहीं मिला, हेड टू हेड वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड नहीं है। करियर में पैंतीस मैच में उनसठ विकेट अगर खेलते हैं तो विकेट ले सकते हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है। संजू सैमसन को मौका नहीं मिला, कम चांस से मिलेगा, पच्चीस मैच में तीन सौ चौहत्तर रन है। रिसेंट फॉर्म कोई खास नहीं है इनकी। यजुवेंद्र चहल कोई मौका नहीं मिला, हेड टू हेड में दो मैच में एक विकेट है। करियर समरी अस्सी में छियानवे विकेट है, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है, ठीक ठाक है। आगे चलते हैं। यशस्वी जायसवाल को मौका नहीं मिला, अगर मिलता है तो बहुत शानदार प्लेयर है। सत्रह मैच में पाँच सौ दो रन, तैंतीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छी है, हेड टू हेड वेन्यू पे इन्होंने भी नहीं खेला है। अब पाकिस्तान के प्लेयर का रिकॉर्ड देख लेते हैं। तो यहाँ पे बाबर आजम आपको दिख रहे हैं, एक सौ बीस मैच में चार हज़ार सड़सठ रन है, इकतालीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म अच्छी है, बट इनका थोड़ा सा स्ट्राइक रेट वाला इशू रहता है, अदरवाइज़ ये लगातार अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो स्ट्राइक रेट से अपने फैंटेसी वालों को कोई मतलब नहीं है, रन कोई प्लेयर बना रहा है हमारी टीम में रहेगा। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे इन्होंने नहीं खेला, यही इनके लिए माइनस पॉइंट हो गया। इस वेन्यू पर रन बनाना काफ़ी डिफिकल्ट होगा पाकिस्तान के लिए। मोहम्मद रिजवान का हेड टू हेड में खास बात है, सबसे अच्छा रिकॉर्ड है, चार मैच में एक सौ संतानवे पैंसठ का एवरेज है। टोटल निन्यानवे मैच में तीन हज़ार दो सौ बारह रन, उनचास का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म इनकी लास्ट के तीन मैच में तो फ्लॉप रहे, उसके पहले अच्छा किया है। उस्मान खान हिट एंड मिस वाले प्लेयर है, यूएई के प्लेयर है जो कि अब पाकिस्तान के लिए खेलते हैं। करियर समरी अच्छी है, सात मैच में सौ रन है, ठीक है। रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है। हेड टू हेड वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड नहीं है, इनको भी नहीं लेना है टीम में। फ़खर जमान हेड टू हेड में फ्लॉप रहे हैं, रिसेंट फॉर्म भी कोई खास नहीं, यहाँ पे एक अच्छी इनिंग आई है, एक यहाँ पे अच्छी इनिंग आई है। वैसे एक्सपीरियंस बहुत है, 89 मैच में 1826 रन है, मात्र 23 का एवरेज है। सदाब खान ने लास्ट मैच में काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान की टीम ने इतना रन बनाया था, अदरवाइज पाकिस्तान वन साइडेड हारने वाली थी। हेड टू हेड में कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, एक्सपीरियंस काफ़ी है, एक सौ एक मैच का, छः सौ पचहत्तर रन है, एक सौ सात विकेट है। आजम खान फ्लॉप रहे थे, आजम खान हो सकता है इस मैच में ना खेले, लगातार दो मैच में जीरो पे आउट हुए हैं और करियर समरी कुछ खास है नहीं, हेड टू हेड वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड नहीं है। इफ्तिकार अहमद जब भी मौका मिलता है कुछ ना कुछ अच्छा करते हैं, अट्ठारह रन बनाया, बॉलिंग भी पार्ट टाइम कराते हैं। पैंसठ मैच में नौ सौ तिरानवे रन है, आठ विकेट है। हेड टू हेड में भी अच्छा किया है, तीन मैच में इक्यासी रन है, चालीस का एवरेज है। शाहीन शाह अफरीदी इंपॉर्टेंट है, सड़सठ मैच में इक्यानवे रन, लास्ट के दो मैच में जीरो विकेट है, लेकिन उसके पहले लगातार तीन विकेट है। इंडिया के अगेंस्ट अच्छा करते हैं, दो मैच में तीन विकेट है। इनसे खतरा रहेगा किसको? रोहित शर्मा को, लेफ्ट आर्म पेसर।
Haris Rauf head to head में ठीक रिकॉर्ड है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छी है, लगातार विकेट्स मिल रहा है, उनहत्तर मैच में छियानवे विकेट है। नसीम शाह छब्बीस मैच में बीस विकेट है, कोई खास किया नहीं इन्होंने अपने करियर में, बट इंडिया के अगेंस्ट अच्छा करते हैं, तीन मैच में चार विकेट है। रिसेंट फॉर्म एक एक विकेट वाली ही है, कुछ खास नहीं है। मोहम्मद आमिर लास्ट मैच में जो इन्होंने सुपर ओवर किया था बहुत ही ख़राब किया था, बहुत ही प्रेशर में दिखाई दे रहे थे, बहुत सारे इन्होंने जो फेंके थे वाइड बॉल फेंके थे, उस पर डबल वगैरह भी गया था, तो बहुत ख़राब बॉलिंग की थी। तो हो सकता है इस मैच में खेलेंगे, वैसे दो मैच में चार विकेट है, उनसठ मैच में पैंसठ विकेट है। करियर समरी इनकी ही काफ़ी अच्छी है। इसके बाद आगे चलते हैं। अबरार अहमद को खिलाया नहीं गया था, हो सकता है इस मैच में मौका दिया जाए, वैसे इनका कोई खास रिकॉर्ड है नहीं। इसके बाद यहाँ पे इमाद वसीम अवेलेबल नहीं है, इंजर्ड हो गए थे, अदरवाइज ये भी खेलते। एंड अब्बास अफरीदी भी अच्छे बॉलर है, लगातार विकेट इनको मिलता है, नौ मैच में सोलह विकेट है। इसके बाद सईम अयूब है, अगर इनको खिलाया जाता है तो ओपनिंग करेंगे बाबर आजम के साथ, फिर मोहम्मद रिजवान वन डाउन आएंगे। अच्छा रिकॉर्ड है, इक्कीस मैच में दो सौ छियासी रन है। बॉलिंग भी काफ़ी अच्छी कराते हैं ये। रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं है, बस एक पैंतालीस रन की इनिंग आई है। ये हमने एक डेमो टीम बनाई हुई है जहाँ पर रिजवान, बाबर आजम, शाहीन शाह अफरीदी, हरीस रऊफ, ये जो चार प्लेयर हैं पाकिस्तान के, ये इंपॉर्टेंट है, इंडिया के अगेंस्ट अच्छा खेलते हैं। इसके अलावा इंडियन टीम की तरफ से मैंने टॉप थ्री लिया हुआ है बैटिंग में। रोहित शर्मा, विराट कोहली ओपनिंग करेंगे, वन डाउन आएंगे ऋषभ पंत। बॉलिंग की बात की जाए, चार पेसर मैंने लिए हैं, हार्दिक पंड्या, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह। तो सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर मैंने अपनी टीम में लिए हुए हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, चूँकि यहाँ पे विकेट्स बहुत गिरते हैं, तो आपको पेसर्स को यहाँ पे सी वी सी बनाना सही रहेगा। अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आ जाती है तो बहुत ही अच्छा रहेगा इंडिया के लिए। फिर यहाँ पे इंडिया के फिफ्टी परसेंट विनिंग के चांस तो टॉस जीतते ही हो जाएंगे अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आती है। जसप्रीत बुमराह को कैप्टन या तो अर्शदीप सिंह को कैप्टन, इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन आप कर सकते हो। प्लस यहाँ पे हार्दिक पंड्या को भी सी वी सी कर सकते हो। बैट्समैन को बनाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा क्योंकि रोहित शर्मा अच्छी फॉर्म में है, लेकिन इनको शाहीन शाह अफरीदी से खतरा रहेगा, मोहम्मद आमिर से खतरा रहेगा। दोनों लेफ्ट आर्म पेसर हैं, आउट होते हैं, कई बार स्ट्रगल करते हैं। बाकी विराट कोहली अच्छी फॉर्म में नहीं है, इस वेन्यू पे ही फ्लॉप रहे थे। ऋषभ पंत भी कितना लंबा जाएंगे, कितना खेलेंगे, कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन बॉलर्स विकेट लेंगे ही लेंगे, बना सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे शाहीन शाह अफरीदी, हरीस रऊफ भी वाइस कैप्टन की चॉइस है। ये हमारी कुछ प्रीवियस विनिंग है जिसका लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो इसी चैनल के वीडियो सेक्शन में आपको मिल जाएगा। बात करते हैं पेड मेंबरशिप की। हमारा एकमात्र व्हाट्सअप नंबर है nine one four zero two double three four seven four. हमारा पेड मेंबरशिप का चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है। हमारे पास दो पैकेज है, एक टी ट्वेंटी ब्लास्ट का, एक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का।
T20 world cup में अभी तक 100% विनिंग का रिकॉर्ड है हमारा, एक भी मैच हमने नहीं हारा है। विटेलिटी ब्लास्ट में 98% मैचेज में या 99% भी आप कह सकते हो मैचेज में हमने क्लीन स्वीप किया है। एक मैच बस हमने विन नहीं किया था, बाकी जितने मैचेज हमने कवर किए हैं सभी में हमने क्लीन स्वीप किया। लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।